सो हेलो डियर स्टूडेंट, तो देखिए आज प्रश्नावली 4.2 का पार्ट 4 होगा जो कि आखिरी पार्ट है। क्वेश्चन नंबर 5 और क्वेश्चन नंबर 6 को इसमें हम हल कर देंगे। इससे पहले हमने क्वेश्चन नंबर 4 तक Part-3 में बता दिया। यदि आपने तीनों पार्ट नहीं देखे तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और Class 10 Chapter-1 से 15 तक सॉल्यूशन देखना चाहते हैं तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए इसको स्टार्ट कर लेते हैं। बोला है एक समकोण त्रिभुज की ऊंचाई इसके आधार से 7 सेंटीमीटर कम है, यदि कर्ण 13 सेंटीमीटर का हो तो अन्य दो भुजाएं ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो देखिए ये समकोण त्रिभुज होता है, इसका ये वाला कोण 90 डिग्री का होता है, तो ये होता है लंब, ठीक है, इसको आप ऊंचाई भी बोल सकते हैं, ठीक है, जो कि बोला है क्वेश्चन में। ये होता है आधार और ये होता है कर्ण, ठीक है। तो कर्ण हमें दे रखा है 13 सेंटीमीटर, क्लियर है। आधार मान लेते हैं हम एक्स सेंटीमीटर है, ठीक है, मानना पड़ेगा क्योंकि आधार। और इसमें बोला है कि इसकी ऊंचाई आधार से 7 सेंटीमीटर कम है, तो जो ऊंचाई है वो आधार क्या है एक्स, तो इससे 7 सेंटीमीटर कम है। हाँ सॉरी गाइस, कोई आ गया था। तो देखिए इतना हो गया। अब देखिए हमें निकालनी है ये दोनों भुजाएं, ठीक है, ये तो हमें पता है कर्ण 13 सेंटीमीटर, ये दोनों भुजाएं निकालनी है। तो हमने क्या माना है, माना आधार, हमने मान लिया, माना आधार बराबर एक्स, और ऊंचाई कितनी है इसकी, ऊंचाई है हमारे पास, तो लिखिए तो, तो ऊंचाई कितनी हो गई एक्स माइनस सात, क्लियर है, ठीक है ना। उसके बाद कर्ण कितना है 13 सेंटीमीटर, ठीक है, बहुत आसान है। तो आपको लिखना पड़ेगा प्रश्न अनुसार, ठीक है, प्रश्न अनुसार यहाँ पे लिख लीजिएगा आप, क्योंकि ऊंचाई हमने इसके अनुसार निकाली है, ठीक है, प्रश्न अनुसार यहाँ पे लिखिएगा आप। तो अब आप लिखिए पाइथागोरस की प्रमेय से, पाइथागोरस की प्रमेय से क्या होती है, पाइथागोरस की प्रमेय होती है आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर बराबर कर्ण का स्क्वायर, ठीक है। तो आधार क्या है एक्स, एक्स का स्क्वायर हो जाएगा प्लस लंब क्या है यानी कि ऊंचाई, ऊंचाई को लंब भी बोलते हैं, ठीक है, यानी कि एक्स माइनस सेवन इसका स्क्वायर, कर्ण कितना है 13, तो 13 का स्क्वायर। अब एक्स स्क्वायर तो ऐसे रहेगा, इसको खोल दिए ए माइनस बी के होल स्क्वायर से। क्या होता है फॉर्मूला, ए माइनस बी का whole square, A minus B का होल स्क्वायर होता है ए का स्क्वायर प्लस बी का square minus two A B, ठीक है, ये फॉर्मूला होता है। तो ये ऐसे आ गया प्लस एक्स का स्क्वायर या ए का स्क्वायर है यानी कि एक्स का स्क्वायर, फिर प्लस बी का स्क्वायर है, बी क्या है हमारे पास ये है, देखिए ये ए है ये बी है, माइनस बीच में इसका स्क्वायर, तो ए का स्क्वायर, ए का एक्स यानी एक्स का स्क्वायर, फिर प्लस बी का स्क्वायर, बी क्या है 7, तो 7 का स्क्वायर, फिर माइनस टू इंटू ए क्या है एक्स, इंटू बी क्या है सात, क्लियर है। उसके बाद बराबर तेरह का स्क्वायर कितना हो जाएगा एक सौ उनहत्तर, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर दोनों जुड़ जाएंगे, प्लस में है तो टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा, फिर प्लस सात का स्क्वायर उनचास हो जाएगा, सात दूनी चौदह माइनस का चौदह एक्स, ठीक है, इज इक्वल टू एक सौ उनहत्तर। अब आप इस उनचास को उधर भेज दीजिए, तो देखिए ये हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर माइनस का चौदह एक्स इज इक्वल टू एक सौ उनहत्तर माइनस उनचास, क्लियर है। इन दोनों से दो कॉमन ले लीजिए, क्योंकि ये चौदह लिखा हुआ होगा दो गुणा सात, सात दूनी चौदह, तो दो यहाँ पे भी है, दो यहाँ पे भी है, दो कॉमन कर लेते हैं। यहाँ बचेगा एक्स स्क्वायर माइनस यहाँ बचेगा केवल सेवन एक्स, क्योंकि दो तो कॉमन आ गया, इज इक्वल टू इसमें से इसको घटाएंगे बचेगा एक सौ बीस, एक सौ उनहत्तर में से उनचास चला जाएगा तो ठीक है। उसके बाद x square minus seven x, ये इधर गुणा में इधर आएगा तो बटे में आ जाएगा, यानी कि एक सौ बीस बटे दो, इससे कट जाएगा दो छिंग बारह, ठीक है। उसके बाद साठ है, ये जीरो भी तो है साठ, तो साठ को आप इधर ले आइए, तो ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस का सेवन एक्स माइनस साठ बराबर जीरो। अब इसके गुणनखंड कर लेते हैं, ठीक है, नए पेज में लिखते हैं पहले इसको। सो देखिए इसकी गुणा आप सबसे पहले यहाँ पे कीजिए, तो साठ एकम साठ यानी साठ एक्स स्क्वायर, इसके तो गुणनखंड कर लेंगे एक्स गुणा एक्स। अब इसके गुणनखंड कुछ इस प्रकार कीजिए कि आपका माइनस का सेवन एक्स आए, तो कोई भी संख्या हो दो तीन तरीकों से टूटेगी, उसी प्रकार साठ टूटेगा बारह पंजे साठ, और बारह में से पाँच घटाएंगे कितना बचेगा सात, लेकिन हमें चाहिए माइनस का सात, तो आप इसको ले लीजिए माइनस में, बस इसको प्लस में होगा ये बारह में, इसमें से ज़्यादा माइनस का सात बचेगा, ठीक है। तो पहला तो ऐसे रखेंगे एक्स स्क्वायर माइनस का ये वाला जो एक्स है इसके साथ लीजिए माइनस का बारह एक्स, एक एक एक्स आ जाएगा दोनों के साथ, प्लस का फाइव एक्स माइनस साठ ऐसी रहेगा ये वाला बराबर जीरो, क्लियर है। सॉल्व कर लीजिए, दोनों से एक्स कॉमन दिख रहा है तो एक्स कॉमन कर लेते हैं, क्या बचेगा ब्रैकेट में एक्स माइनस बारह, ठीक है, क्योंकि ब्रैकेट में बारह ही तो बचेगा। फिर यहाँ से आप क्या कॉमन करेंगे, यहाँ से आप देखिए यहाँ पे फाइव एक्स माइनस साठ है ना, तो यहाँ पे आप कॉमन कीजिए फाइव प्लस का, तो प्लस का फाइव कॉमन कर लेते हैं, यहाँ बचेगा एक्स माइनस बारह बराबर जीरो, क्लियर है। उसके बाद जो ब्रैकेट के अंदर उसको ले लेते हैं एक बार, यानी कि एक्स माइनस बारह, और जो ब्रैकेट के बाहर उसको ले लेते हैं एक बार, यानी कि एक्स प्लस फाइव, दोनों के बराबर जीरो। अब देखिए यहाँ क्या बचेगा एक्स माइनस बारह बराबर जीरो और एक्स प्लस फाइव बराबर जीरो, ठीक है। यहाँ से अगर एक्स की वैल्यू निकालेंगे कितनी आ जाएगी बारह, और यहाँ से अगर एक्स की वैल्यू निकालेंगे कितनी आएगी माइनस का फाइव, तो ये तो हो नहीं सकती क्योंकि जो एक्स है वो क्या है समकोण त्रिभुज की भुजा है जिसे हमने आधार माना था, ठीक है। तो आधार को क्या माना था हमने, आधार को माना था हमने एक्स, तो कितना आ चुका है एक्स का मान बारह, तो आधार कितना हो जाएगा बारह सेंटीमीटर। अब हमें निकालनी है ऊंचाई, ठीक है। यदि आप शुरू में जाएंगे क्वेश्चन के तो ऊंचाई क्या मानी थी हमने, ऊंचाई आई थी हमारी, हमने घटा दिया था क्वेश्चन के अनुसार, ठीक है। तो ऊंचाई क्या मानी थी हमने एक्स माइनस सेवन, यही तो आई थी हमारे पास ऊंचाई, ठीक है। तो एक्स का मान कितना है, बारह माइनस सेवन, यानी कितनी बचेगी, पाँच। तो ऊंचाई कितनी आ चुकी है, पाँच सेंटीमीटर। तो दोनों भुजाएं हमने निकाल दी हैं, ठीक है। शुरू में जाइएगा क्वेश्चन के, वहाँ पे मिल जाएगा ये देखिए। तो दोनों भुजाएं निकाल दी हैं। अब चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है देखिए, एक कुटीर उद्योग, कोई उद्योग है, एक दिन में कुछ बर्तनों का निर्माण करता है। वो एक विशेष दिन ये देखा जाता है कि प्रत्येक नग की जो निर्माण लागत है, मतलब उसे बनाने में जो लागत लगी है, कितने पैसे खर्च हुए हैं रुपए में, उस दिन के निर्माण किए गए बर्तन, मतलब उस दिन जितने भी बर्तनों का निर्माण किया गया होगा उसकी संख्या के दुगने से तीन अधिक थी, ठीक है। यदि उस दिन की कुल निर्माण लागत नब्बे रुपये थी तो निर्मित बर्तनों की संख्या और प्रत्येक नग की लागत ज्ञात कीजिए। तो हम मान लेते हैं, ठीक है, माना निर्मित बर्तनों की संख्या एक्स मान लेते हैं, ठीक है। सो हमने माना निर्मित बर्तनों की संख्या एक्स है। तो अब इसमें क्या बोल रहा है देखिए, एक विशेष दिन ये देखा गया कि प्रत्येक नग की निर्माण लागत, तो आप प्रश्न अनुसार लिख लीजिए यहाँ पे, प्रश्न अनुसार प्रत्येक नग की निर्माण लागत, ठीक है, प्रत्येक नग, नग कोई बर्तन हो सकता है, नग की निर्माण लागत कितनी है वो देख लीजिए यहाँ पे। इसने बोला है निर्माण लागत जो है वो उस दिन के निर्माण किए गए बर्तनों की संख्या के दुगने, तो बर्तनों की निर्माण, बर्तनों निर्मित बर्तनों की संख्या कितनी है एक्स, तो इसके दुगने यानी टू एक्स हो जाएगा दुगना इसका, ठीक है। दुगने से तीन अधिक थी, मतलब दुगने से कितनी अधिक थी, तीन अधिक थी, क्लियर है। यदि उस दिन की कुल निर्माण लागत नब्बे रुपये थी, मतलब नब्बे रुपये खर्च हुए निर्माण लागत, नब्बे रुपये खर्च हुए हैं, तो निर्मित बर्तनों की संख्या निकालनी है, ठीक है। तो देखिए निर्मित बर्तनों की संख्या एक्स है और इसको जो निर्माण लागत है वो टू एक्स प्लस थ्री है। तो जितने बर्तन उसने निर्मित किए होंगे तो जितने रुपए खर्च हुए होंगे यही तो खर्च हुए निर्माण लागत। देखिए ये तो ये खर्च हुए, तो इनको गुणा करके मतलब टोटल जो कुल निर्माण लागत है, कुल निर्माण लागत जो है, ठीक है, निर्माण लागत जो है हमारे पास वो नब्बे रुपये खर्च हुई थी, ठीक है, इसको और इसको बनाने में, ठीक है, क्लियर है ना, बहुत आसान हो चुका है। तो अब इसको देखिए सॉल्व कर लेते हैं, इसके अंदर मल्टीप्लाई कर लीजिए, ये हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, इसके यहाँ पे प्लस का three x is equal to नब्बे, इसको इधर ले आइए तो ये हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर प्लस का थ्री एक्स माइनस का नब्बे बराबर जीरो। यदि देखिए बता दीजिए कहीं समझ में ना आता तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। सॉल्व कर लीजिए अब इसको, इसकी गुणा यहाँ कीजिए, नब्बे दूनी एक सौ अस्सी। अब एक सौ अस्सी को ऐसे गुणनखंडों में तोड़ना है कि थ्री एक्स आ जाए, तो हम तो देखिए हमने थोड़ा सॉल्व कर लिया था, कैलकुलेट कर लिया है हमने। तो टू एक्स स्क्वायर ये कैसे टूटेगा, प्लस का पंद्रह एक्स और माइनस का बारह एक्स, क्योंकि प्लस के पंद्रह एक्स में से माइनस के बारह एक्स घटेंगे तो थ्री एक्स बचेंगे प्लस के, और पंद्रह एक्स और बारह एक्स को गुणा करके कितना रहेगा, नब्बे दूनी एक सौ अस्सी एक्स स्क्वायर आ जाएगा। करके देख लीजिएगा आप, माइनस का नब्बे बराबर जीरो। अब इन दोनों से क्या कॉमन दिख रहा है, एक्स, तो एक्स कॉमन कर लेते हैं, यहाँ बचेगा टू एक्स प्लस पंद्रह, ठीक है। अब यहाँ से आपको क्या कॉमन मिलेगा, यहाँ से देखिए मिलेगा आपको कितना कॉमन, माइनस का सिक्स कॉमन ले लीजिए आप, तो यहाँ बचेगा two x plus fifteen is equal to zero. Six common मिल जाएगा ना, क्योंकि ये देखिए ये कैसे लिखा होगा दो गुणा छः और ये भी लिखा हुआ होगा, ठीक है। तो कुल मिला के सिक्स कॉमन आएगा पंद्रह गुणा छः, ठीक है। तो हमने छः दोनों से कॉमन ले लिया, तो यहाँ बचेगा टू एक्स और यहाँ बचेगा पंद्रह। क्लियर है, बहुत आसान है क्योंकि माइनस से कॉमन ले लिया तो ये प्लस का ही बचेगा। उसके बाद जो ब्रैकेट के अंदर है उसको ले लेते हैं एक बार, टू एक्स प्लस पंद्रह, और जो ब्रैकेट के बाहर है उसको ले लेते हैं एक बार, यानी कि एक्स माइनस सिक्स, दोनों के बराबर जीरो मान लेते हैं। एक बार इसके बराबर जीरो, एक बार इसके बराबर जीरो, तो टू एक्स प्लस पंद्रह बराबर जीरो और एक्स माइनस सिक्स बराबर जीरो, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ से अगर आप निकालेंगे तो x बराबर कितना आएगा, ये उधर जाएगा माइनस का पंद्रह और बटे में ये तो गुणा में तो उधर बटे में जाएगा दो। क्लियर है, तो ये तो हो नहीं सकती क्योंकि x जो है वो निर्मित बर्तनों की संख्या है और माइनस में बर्तनों की संख्या तो हो नहीं सकती है ना। और यहाँ से निकालेंगे तो x का मान कितना है छः। क्लियर है, तो ये हो सकती है, ठीक है। अब जब ये निकली हमारी निर्मित बर्तनों की संख्या, यहाँ पे देखिए निर्मित बर्तनों की संख्या कितनी निकली, छः निकली। अब प्रत्येक नग की निर्माण लागत, देखिए यहाँ पे क्या है, प्रत्येक नग की निर्माण लागत, यहीं पे सॉल्व कर लेते हैं हम, नीचे को क्या लिखें, ठीक है। तो प्रत्येक नग की निर्माण लागत निकालनी है तो वो कितनी है, टू एक्स प्लस थ्री, तो टू हमारा ऐसे रहेगा इंटू एक्स के स्थान पर ये वाला सिक्स पुट कर दीजिए अब, तो सिक्स पुट कर देते हैं प्लस थ्री, छः दूनी के बारह और प्लस थ्री और पंद्रह, ठीक है, तो पंद्रह रुपये, ठीक है। तो जो प्रत्येक नग की निर्माण लागत जो जितने भी रुपए मतलब हर एक नग में कितने रुपए खर्च हो रहे हैं, पंद्रह रुपये खर्च हो रहे हैं, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं दोनों क्वेश्चन आपको क्लियर हो चुके होंगे।
सो, उम्मीद करते हैं गाइस वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यदि आपका कोई भी टॉपिक हो, किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड, मैथ या साइंस है, कोई भी सब्जेक्ट हो, तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।